नमस्कार स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग जो है वो बात करने वाले हैं कि बीए में admission kaise Len, बीए कैसे करें, कहाँ से करें। आइए डिटेल में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। देखिए स्टूडेंट्स, बीए कोर्स को करने के लिए भारत में हर राज्य में कई यूनिवर्सिटी हैं और उन यूनिवर्सिटी में जो है वो जुड़ी हुई कई लाखों एफिलेटेड जो है वो कॉलेजेस हैं, कई गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, कई प्राइवेट कॉलेजेस हैं। इनमें से कोई भी कॉलेज, किसी भी कॉलेज से जो बैचलर ऑफ आर्ट्स यानी कि बीए की डिग्री प्रदान करती हो, आप लोग उससे बीए कर सकते हैं। बीए में admission लेने के लिए सभी यूनिवर्सिटी में जो है वो अलग-अलग नियम हैं। कई टॉप यूनिवर्सिटीज़ जैसे कि जो है वो राजस्थान यूनिवर्सिटी, राजस्थान में राजस्थान यूनिवर्सिटी टॉप यूनिवर्सिटीज़ में है, बाकी कई राज्यों में संचालित कई यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो कई टॉप यूनिवर्सिटीज़ बीए के कोर्स के admission में जो है वो एंट्रेंस एग्ज़ाम का आयोजन करती हैं, आयोजित करती हैं। तो कई यूनिवर्सिटीज़ ऐसी भी हैं जो ट्वेल्थ के आप लोगों के जो मार्क्स हैं उनके आधार पर आप लोगों के लिए जो है वो मेरिट लिस्ट बनाती हैं और आप लोगों को admission देती हैं। जैसे राजस्थान में अगर मैं बात करूं तो राजस्थान यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्ज़ाम अपने लिए जो है वो कंडक्ट करवाती है, लेकिन राजस्थान में ही shekhawati university फ़िलहाल बीए के कोर्स के लिए जो है वो ट्वेल्थ के मार्क्स के आधार पर एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट, ट्वेल्थ के मार्क्स के आधार पर जो है वो आप लोगों को सीट देती है, आप लोगों की मेरिट निकालती है, उसके आधार पर आप लोगों को जो है वो प्रवेश देती है। अगर किसी स्टूडेंट के ट्वेल्थ क्लास में बहुत अच्छे अंक हैं, कोई स्टूडेंट हो सकता है जिसके ट्वेल्थ क्लास में बहुत अच्छे अंक हों, तो स्टेट की या देश की टॉप यूनिवर्सिटी या कॉलेज से बीए कर सकता है। जबकि एवरेज स्टूडेंट जिसके की मार्क्स थोड़े कम हैं, ठीक है, अन्य यूनिवर्सिटी या कॉलेज से बीए में admission ले सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स के पास एक और ऑप्शन भी है कि घर बैठे ओपन यूनिवर्सिटी से भी बीए कर सकते हैं स्टूडेंट्स। आप लोग जो है वो ओपन यूनिवर्सिटी से भी बीए कर सकते हैं। इसमें स्टूडेंट्स को कॉलेज नहीं जाना पड़ता। कितना इंटरेस्टिंग है, आप लोग घर बैठे भी जो है वो बीए कर सकते हैं। सिर्फ एग्ज़ाम्स में जो है वो आप लोगों को जाना होगा, एग्ज़ाम्स देने जो है वो आपको होंगे। और सेशनल वर्क यानी कि जो प्रोजेक्ट, अगर आप लोगों ने ऐसा कोई subject चूज किया है तो आप लोगों को प्रोजेक्ट्स जो हैं वो करने होंगे। घर बैठे आप लोग वो प्रोजेक्ट कर सकते हैं।
लगभग सभी यूनिवर्सिटी द्वारा बीए में admission ऑनलाइन माध्यम से होता है। सब लगभग सभी में जो है वो बीए में admission ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के द्वारा होता है। आप लोग ऑनलाइन उनमें जो है वो पहले फॉर्म अप्लाई करना पड़ता है, उसके बाद में आप लोगों का admission लिया जाता है। जैसे किसी स्टूडेंट ने ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया है और उसे बीए करना है, मान लीजिए कोई स्टूडेंट है उसने ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया और अब उसे बीए करना है, तो वो जिस यूनिवर्सिटी पर्टिकुलर जिस भी यूनिवर्सिटी से बीए करना चाहता है उसकी वेबसाइट पर जाए, पर्टिकुलर उसकी वेबसाइट पर विजिट कर सकता है और admission फॉर्म भर दे, अगर उसमें admission फॉर्म जो है वो स्टार्ट हैं इस टाइमिंग पर। तो इसके बाद यूनिवर्सिटी चार से पाँच मेरिट लिस्ट जारी करती है। टोटल चार से पाँच मेरिट लिस्ट जारी की जाती हैं। अगर उन मेरिट लिस्ट में स्टूडेंट का नाम आ जाता है तो वो उस यूनिवर्सिटी से बीए में admission ले सकता है। अगर किसी स्टूडेंट का किसी भी मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आता है तो प्राइवेट कॉलेज से बीए कर सकता है। किसी भी जो है वो कॉलेज में नाम नहीं आता है गवर्नमेंट कॉलेज में, तो वो जो है वो प्राइवेट कॉलेज से बीए कर सकता है। इन कॉलेजों में ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों माध्यम से admission ले सकते हैं। आप लोग चाहें तो ऑनलाइन जो है वो फॉर्म apply करके फिर आप लोग admission ले सकते हैं, या ऑफलाइन प्रोसेस भी होते हैं। आप लोग कॉलेज में जाइए और वहाँ इन्फॉर्म करके आप लोग जो है वो डिटेल लेके आप लोग वहाँ पर अपना admission ले सकते हैं। बीए करने के दौरान यानी पहली बार में बीए में admission लेते समय स्टूडेंट्स के मन में यह सवाल आता है कि बीए में कितने subject लेने होते हैं, क्योंकि स्टूडेंट्स स्कूल को छोड़कर पहली बार कॉलेज में शिफ्ट हो रहे हैं और उन्हें इसके बारे में जानकारी नहीं है। स्टूडेंट्स को बता दें कि बीए में टोटल पाँच subject लेने होते हैं। इसमें से दो subject कंपलसरी होते हैं, एक तो आपका हिंदी और एक इंग्लिश, और तीन subject जो हैं वो आप लोगों को चूज़ करने पड़ते हैं। आप अपने हिसाब से जो है वो उन्हें सेलेक्ट करते हैं। कई ऑप्शन आप लोग के आपके पास होते हैं। कंपलसरी या कोर जो सब्जेक्ट्स हैं दोनों में स्टूडेंट्स अपने इच्छा अनुसार कर सकता है, इच्छा अनुसार जो है वो सेलेक्ट कर सकता है। कंपलसरी तो कंपलसरी ही रहेंगे, कोर में आप लोग चूज़ कर सकते हैं। कंपलसरी सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम सिर्फ फर्स्ट ईयर में होते हैं। कितना इंटरेस्टिंग है। हिंदी और इंग्लिश अगर आप लोगों ने सब्जेक्ट्स लिए हैं, अगर प्राइवेट कर रहे हैं तो हिंदी इंग्लिश, अगर आप लोगों ने रेगुलर किया है किसी से तो आप लोगों को हिंदी, इंग्लिश, कंप्यूटर और एक पर्यावरण का टोटल चार कंपलसरी जो है वो सब्जेक्ट हो जाएंगे आप लोगों के। सिर्फ एक बार आप लोगों को उन्हें फर्स्ट ईयर में पास करना पड़ेगा। अगर आप लोगों ने उन्हें पास कर लिया, आपका काम ख़त्म हो गया। फिर एक बार इन्हें क्लियर करने के बाद स्टूडेंट्स को सिर्फ कोर सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम देने पड़ते हैं। अब आपको सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर में केवल उन तीन सब्जेक्ट्स के जो पेपर्स होंगे उन्हीं की एग्ज़ाम देने पड़ेंगे। कितना इजी है ना। नोट, अधिकतर यूनिवर्सिटीज़ में यही सिस्टम होता है, लेकिन कई यूनिवर्सिटी में बीए सब्जेक्ट्स कॉम्बिनेशन के रूल इससे अलग-अलग भी होते हैं। इसकी जानकारी किसी भी यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल जो वेबसाइट है उससे आप लोग ले सकते हैं। बाकी वीडियो देखने के लिए स्टूडेंट्स आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा भी इंटरेस्टिंग लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप लोग ऐसे और वीडियोस या ऐसी और नॉलेजेबल वीडियोस देखना चाहते हैं तो। बाकी थैंक यू स्टूडेंट्स।